सो हेलो बच्चों, क्या हाल है? देखिए, किसी बड़े बुजुर्ग ने एक बात बोली है, अगर आपको याद हो, सबने सुनी होगी कि भाई दुर्घटना से देर भली। अब मैं कौन सी दुर्घटना की बात कर रहा हूँ? एक दुर्घटना जो बच्चों के साथ हो चुकी है और एक जो होने वाली है। अब हो चुकी है उसका तो आप कुछ नहीं कर सकते, वो जो होने वाली है उसे टाल सकते हैं। आपको साफ साफ दिख रहा है कि आपका कि बेटा आपका CSAT 2024 ऑन the corners है, ठीक है, ज़्यादा समय नहीं है। तो आपको जब लग रहा है कि आपकी प्रिपरेशन प्रॉपर नहीं चल रही, तो आपको एक नंबर दिया हुआ मैंने nine five one triple seven one six five one, ये नंबर किस काम आएगा? हाँ जी, अगर आपको कोई भी समस्या है तो आपको एक नंबर दिया है, इस पे आप कॉल करो या इस पर व्हाट्सएप करो, दोनों माध्यम आपके पास खुले हुए हैं। क्योंकि ये ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी ना, क्योंकि फिर थोड़े टाइम के बाद क्या होगा, आपको जीएस का प्रेशर बढ़ जाएगा, भैया जीएस भी तो करनी है। फिर जीएस के साथ जब आप सीसैट का कॉम्बिनेशन रखोगे ना, बड़ा डेडली कॉम्बिनेशन हो जाएगा। क्योंकि आपको फिर क्या होगा भाई, सीसैट को भी अच्छे से तैयार करना है और आपको जीएस का भी करना है। बट अभी सही समय है, अगर आप अभी मेरे साथ जुड़ोगे ना, मैं आपको जीएस की प्रिपरेशन को बिना छेड़े ना सीसैट में हंड्रेड प्लस मार्क्स की गारंटी दे सकता हूँ, या नब्बे टू सौ मार्क्स तो मिनिमम है, सौ से ज़्यादा ही आएंगे, मुझे पता है मैं क्या पढ़ा रहा हूँ। Because यहाँ पे जो हमारी टीम है ना, जो abhimanu IAS की टीम है, वो बिल्कुल डेडिकेटेड रहती है एक एक स्टूडेंट के लिए। तो अगर आप खुद सीरियस हैं तो इस नंबर पर कॉल कीजिए, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बैच का बता देता हूँ कैसे आपको लेना है। क्लियर? क्योंकि मैं टू दी पॉइंट बात कर रहा हूँ, मैं कोई ज़्यादा नहीं बता रहा, मैं बता रहा हूँ कि क्या होने वाला है। क्योंकि जो दो हज़ार तेईस में बच्चों के साथ हुआ ना, पिटीशन भी लगी है भाई, कोर्ट तक पहुंच गया, वो फायदा कुछ नहीं हुआ, वो टाइम वेस्ट ही हुआ। क्लियर है? तो वो कहते हैं ना, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। तो भैया मत करो ऐसा काम, अपने भविष्य के साथ खिलवाड़ मत करो। चलिए, क्या करना आपको, आपको कुछ नहीं करना, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए, बैच आपको ये वाला लेना है, जो बैच है ना आपको ये वाला मिलेगा, जो हमारा लाइव बैच है। ये एक्चुअली क्या है, ये आपका ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है, ये आपका ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है। क्या, क्यों ये बैच इतना खास है, क्यों ये बैच इतना खास है? देखो इसकी टाइमिंग क्या है, इसकी टाइमिंग है तीन से भाई साढ़े चार, तीन से लेके क्या है इसकी टाइमिंग साढ़े चार। मतलब क्या है कि हफ्ते में चार दिन तीन से साढ़े चार आप हमारी टीम के साथ मिलोगे, मेरे साथ, रीजनिंग और इंग्लिश के टीचर के साथ, ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन आपका क्या पहले चल रहा है, जैसे भी क्वांट चल रहा है। क्लियर? अब देखो जरा इसमें क्या है, बेसिकली ये बैच मेरा पाँच बजे तक चलता है प्यारे बच्चों, अब आप कहोगे सर इस 30 मिनट में हमने क्या करना है, बताऊंगा अभी थोड़ी देर में इस 30 मिनट में हम क्या करेंगे। क्लियर? देखो ये चार डेज वीक बैच, टोटल इसमें 180 प्लस लेक्चर्स हैं। ये 180 क्या हैं, ये ए और बी सेक्शंस में मैंने तोड़ा हुआ है। ये 90 है और ये 90 प्लस है। अब 90 90 प्लस का क्या सिनेरियो है, देखो एक्चुअली ये जो 90 लेक्चर्स हैं ये आपको इस ऑनलाइन ऑफलाइन बैच में जो आपका लाइव बैच है ना उसमें मिल रहे हैं, और ये आपके पास प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं। क्लियर? मतलब आपके पास टोटल लेक्चर 180 प्लस 90 लेक्चर इसमें मिल रहे हैं, पचास, पचास प्लस ही लगाऊंगा, 50 से 55 ही बोलूंगा मैं, कम नहीं है, ठीक है। 25 आपके बेटा लॉजिकल के हैं, 15 आपके पास इसमें <coughs> इंग्लिश के <coughs> लेक्चर्स आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। प्रीवियस ईयर लेक्चर कितने हैं, 15। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने हैं, 50 प्लस। लाइव मेंटरशिप सेशन कितने आपके पास, 30 प्लस। तो ये आपके पास बहुत बड़ा एक नंबर है लेक्चर्स का। इतने लेक्चर करने के बाद लगता है आपको कोई कॉन्सेप्ट छूटेगा? I don't think so. इसको छोड़ के बैच में क्या क्या और बताता हूँ। देखो नंबर यहाँ भी दिया हुआ है nine five one triple seven one six five one, तो प्लीज इसको नोट कर लीजिए, व्हाट्सएप पे आप कर सकते हैं, मेरे से बात कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखो अब सबसे पहले क्या मिलता है आपको, आपको वीकली शेड्यूल मिलता है। <coughs> मतलब जो वीक में आपका लेक्चर होना है उसका पहले आपको शेड्यूल दिख जाएगा, संडे को या सैटरडे को शाम को, ठीक है, या मैक्सिमम संडे को आपको दिख जाएगा वही मेरा किस किस दिन कौन सा कौन सा लेक्चर है। डन। अब इसमें क्या है, अब इसमें लेक्चर्स को कैसे प्लान किया गया, देखो सबसे पहले आपको जो लेक्चर मिलेगा ना, तो सबसे पहले दिख रहा है रेड में आपको, चलो इसको थोड़ा सा मैं चेंज कर दूं, ब्लू इसको ये ले लें। देखो जो लेक्चर मिलेगा ना, सबसे पहले उसके साथ क्या मिली मिलेगी आपको, लेक्चर की पीडीएफ लगी मिलेगी उसके साथ। <coughs> अब भैया लेक्चर की पीडीएफ क्या है, लेक्चर की पीडीएफ वो पीडीएफ है जो मैंने क्लास में करवानी है, तो आपको पहले से ही पता है भैया किस टाइप के क्वेश्चन कराने हैं, ठीक है। नंबर दो पे क्या है, रिसोर्सेज। <coughs> रिसोर्सेज क्या है, रिसोर्सेज चैप्टर का वो पार्ट है जिसमें कुछ थ्योरी हो सकती है, कोई फॉर्मूला हो सकता है, कोई ट्रिक हो सकती है बेसिकली। क्लियर। नंबर तीन पे क्या आपके पास, प्रैक्टिस शीट। ये प्रैक्टिस शीट वैसे ही सिमिलर क्वेश्चन होंगे जैसे आपको क्लास में करवाए जा रहे हैं। सपोज करो मैंने परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन स्टार्ट किया, तो पहले परमुटेशन स्टार्ट करूंगा, तो परमुटेशन के सिलेक्टेड से कुछ क्वेश्चन जो क्लास में किए हैं उसी टाइप के क्वेश्चन हम आपको देंगे घर से करने के लिए, मैं आपको दूंगा प्रैक्टिस शीट में। क्लियर। तो ये प्रैक्टिस शीट हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे 30 मिनट में, मतलब यहाँ पे प्रैक्टिस शीट साढ़े चार से पाँच बजे ये डिस्कस होगी और कंफर्म है 8 से 9 क्वेश्चन है, 7 से 8 क्वेश्चन, अगर 10 क्वेश्चन की शीट है तो इतने हो जाते हैं, अगर 20 क्वेश्चन की शीट है तो 16-17 क्वेश्चन हर बच्चे के होते हैं। बिकॉज बैच को बहुत अच्छे से मॉडरेट कर बड़ा धीरे पढ़ा रहा हूँ मैं, कोई जल्दबाजी नहीं है कि जो बच्चा यहाँ पे बैठा है उसको समझ आना चाहिए, समझ आने के बाद इस हिसाब से हम पढ़ाते हैं, ठीक है जी। अब देखो अंत में क्या है आपका वीकली टेस्ट।
ठीक है जी, आपका वीकली टेस्ट यानी वो कितने बजे होता है भाई? <coughs> संडे को एक बजे वीकली टेस्ट होता है आपका संडे को एक बजे। इसका क्या मतलब है, ये आपका पोर्टल पे अपडेट हो जाएगा। अगर कोई बच्चा ऑफलाइन आके देना चाहता है तो वो सेंटर आ सकता है, अदरवाइज वो घर बैठा आराम से इसको दे सकता है। क्लियर। अब इसका सोल्यूशन देखो, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इसका सोल्यूशन। इसका सोल्यूशन कैसे होगा ये बताओ मुझे जरा, इसका सोल्यूशन कैसे होगा? मतलब मैक्सिमम जगह पे जो मैक्सिमम टेस्ट होता है ना, उसका आपको क्या देते हैं, एक डॉक्यूमेंट फाइल दे देंगे, कोई पीडीएफ दे देंगे सोल्यूशन जिसमें एक्स वाई जेड से होंगे, बट इसका we are providing the video solution. तो नेक्स्ट लेक्चर से या एक दो दिन में ही आपको इसका वीडियो सोल्यूशन मिल जाता है। टेस्ट के नेक्स्ट डे आपको पोर्टल पे इसका जहाँ पे टेस्ट लगा होता है उसी के साथ आपको एक वीडियो लगी मिलती है जो मेरी होती है इसका सोल्यूशन। क्लियर। तो it's all about this brilliant batch. कोई डाउट हो तो बेटा nine five one triple seven one six five one इस नंबर पे आप कॉल सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, ये नंबर आपके पास अवेलेबल है। क्लियर। कोई रैंडम डाउट भी हो तो भेज दीजिएगा, सोल्यूशन में बता दूंगा, कोई चक्कर नहीं। <coughs> क्लियर है जी। तो ये थे इस बैच की डिटेल। नेक्स्ट है बेटा, इसके नीचे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, इसको भी आप प्लीज़ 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 ज्वाइन कीजिए साथ, ताकि आप लोग अच्छे से इसको अवेल कर सकें और आपको सारी चीज़ों की नॉलेज आ सकें। क्लियर। चलिए तो चलते हैं हमारे क्या है, देखो कौन सी डिस्कशन आज हमारी हमारी है भाई यूपी UPSC CSAT 2022 आपका पेपर डिस्कशन चल रहा है और आज है उसका पार्ट नंबर फाइव। चार पहले पार्ट हो चुके हैं, प्लीज़ उनको देखिए <coughs> और आनंद लीजिए प्यारे प्यारे प्रश्नों का। चलिए जी, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, चलो भाई ऑप्शन शायद मेरे को एक लग रहा है चौथा दिख रहा है। चलो, five friends P Q X Y Z are purchase some notebook. मतलब भाई पांच दोस्त हैं P Q X Y Z, पांच दोस्त हैं, इन्होंने कुछ नोटबुक खरीदी है। The information is given below. अच्छा, द रेलेवेंट आएगा मेरे ख्याल से, रेलेवेंट यहाँ आएगा। The relevant information is given below. Clear. Z purchases eight notebook more than X did. P and Q together purchase 21 notebooks. Q purchase 5 notebooks less than P did. X and Y together purchase 28 books. P purchase 5 notebook more than <coughs> X <coughs> did. If each notebook is purchased rupees 40, then what is the total cost of all the notebooks? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, सिंपल एक अर्थमेटिक बेस्ड क्वेश्चन है जिसमें क्या दिया हुआ है, जिसमें पांच दोस्तों के आपस में कोई रिलेशनशिप दिया हुआ है। कैसे, लेट अस देखो मुझे क्या दिया हुआ भाई, P Q X Y Z, P हो गया, क्यू हो गया, एक्स हो गया, वाई हो गया, <coughs> ये मेरे पास है। ठीक है, the information given below, Z purchases eight notebook more than X, मतलब जेड क्या है, एक्स प्लस एट, मतलब जेड के पास जो नोटबुक है ना वो एक्स की नोटबुक जो है उससे आठ हजार है। ठीक है, पहली इंफॉर्मेशन होगी, प्लॉट कर ली मैंने। नेक्स्ट क्या कह रहा है, P and Q together purchase twenty eight notebooks, मतलब P plus Q, दोनों के पास कितनी है भाई? 28 नोटबुक, ये क्वेश्चन में दिया हूं मुझे, ठीक है। Q purchase 5 notebook less than P did, मतलब Q purchase 5 notebook less than P did, मतलब Q या P minus Q 5 है, या P क्या कह सकते हो आप, Q plus 5, क्योंकि उसने क्या कहा, Q purchase 5 notebook less than P, इसका मतलब दोनों का डिफरेंस मेरे पास 5 आना चाहिए, बिल्कुल आना चाहिए। X and Y together purchase 28 notebook और X plus Y कितना है मेरे पास 28, P and Q together purchase, oh sorry ये 21 है, ये 21 है, ये 28 है, क्लियर। चलो P purchase 5 notebook more than X did, तो X is equal to कितना आ गया, P purchase 5 notebook more than X, तो P is equal to 5 plus X। ये बताइए क्लियर हो गया। देखो अब शुरू कहां से करना है इस क्वेश्चन को, मुझे दो इक्वेशन दिए, P plus Q 21 और P plus Q कितना है मेरे पास 5। सपोज करो अगर मैं P की वैल्यू यहां पुट कर दूं, ये कितना आएगा, Q plus Q plus 5 is equal to 21, तो टू Q is equal to कितना आ गया 16। क्या Q मेरे पास 8 आया? चेक कीजिए प्लीज, क्या मेरे पास Q 8 आया? बिल्कुल, Q अगर 8 आ गया तो P कितना आएगा, Q अगर 8, देखो Q कितना आ गया 8, तो P कितना आएगा डेफिनेटली 13, जब यहाँ पुट करोगे तो 13 आ गया। नेक्स्ट क्या मेरे पास X कितना आएगा, देखो X आएगा 5 plus X is equal to कितना आ गया 8, तो क्या X मेरा 3 आया? चेक कीजिए क्या X की वैल्यू 3 आई है या P, एक minute, X, P purchases 5 notebook more than X, P purchases 5 notebook more than X। चलिए अब यहां से x क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने भाई p की वैल्यू ढंग से पुट नहीं कर रखी है। P कितना बना, उसको Q की वैल्यू है बेटा जो आई है ना, तो ये कितना आ गया 13, तो x कितना आ गया मेरे पास, x आ गया मेरे पास 8, तो x कितना आ गया अपने पास 8। अच्छा x plus Y 28 है, तो y कितना आ गया मेरे पास 20, z कितना आ गया और 8 और 8 16। चेक करो 13 8 8 20 16, क्लियर। अब मेरे पास डेफिनेटली नंबर ऑफ बुक्स तो आ गई। अब मुझे क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में क्या बोला है बेटा, ईच नोटबुक कॉस्ट 40 रुपीज, इसका मतलब टोटल नोटबुक कितनी आ गई मेरे पास, देखो 13, देखो 16, सोलह और बीस छत्तीस, छत्तीस और आठ चवालीस, चवालीस और आठ बावन, बारह और तेरह कितना आ गया पैंसठ। तो टोटल नंबर बुक पैंसठ आ गई, एक विंडो बुक की वैल्यू कितनी है चालीस, तो ये कितना आ गया छः चौका चौबीस, पाँच चौके बीस, twenty six hundred. Option number दिख रहा है कोई? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है आपका, छब्बीस सौ is the right answer. Clear? तो प्लीज <coughs> इस वीडियो को लाइक करें, <coughs> शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए। क्लियर? चलिए बच्चों, चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, ये, ये रिलेटिवली अगले दो क्वेश्चन बड़े इजी थे, आप इजीली बता पाएंगे। क्लियर? देखो क्या दिया, consider the question statement given below, consider the question and two statement. माफ कीजिएगा थोड़ा सा मुझे लग रहा है टाइपिंग में कुछ हो गया। पहला क्या दिया question, what is Manisha's age of the Manish, Manisha the age of, what is age of Manisha, माफ कीजिएगा, what is age of Manisha, ये टाइपिंग एरर लग रहा है मुझे आज कुछ, ठीक है जी, शायद वर्ड्स ऊपर नीचे हो गए। Manisha is twenty four year younger than mother, younger than her mother आएगा, यंगर देन हर मदर, ठीक है जी। Five year later the age of Manisha and her mother will be in three ratio five. चलिए देखो पहला क्या कह रहा है, Manisha is twenty four year younger than her mother, मतलब अगर मैं माता जी की बात करूं और मनीषा की बात करूं, इनको माइनस करके कितना आएगा मेरे पास ट्वेंटी फोर आना चाहिए। मतलब मेरे को सिंपल सिंपल एक कंडीशन दी हुई है, सिंपल एक कंडीशन दी हुई है। सेकंड में क्या कह रहा है वो, <clears throat> पांच साल के बाद age of Manisha and her mother will be three ratio five. तो आज से अगर मैं बात करूं, देखो एक बात याद रखना, एजेस जब भी आप करो ना एजेस, उसमें क्या होगा, उसमें एज डिफरेंस कांस्टेंट रहता है। मतलब इनकी एज का रेशो कितना है तीन रेशो पांच, कितने साल पहले, पांच साल पहले, यानी ये मनीषा और ये इनकी माता जी, तो इनकी एज का डिफरेंस कितना, दो की वैल्यू कितनी थी चौबीस, एक की वैल्यू कितनी आएगी बारह। तो डेफिनेटली अब क्या कह रहा है वो, अगर मनीषा की एज मुझे बताने की मनीषा छत्तीस साल की और उसकी माता जी साठ साल की, तो डेफिनेटली क्या होगा, वो स्टेटमेंट वन और टू आर सफिशिएंट. मतलब खाली पहले से मैं नहीं बता सकता, उनके डिफरेंस से मैं कुछ नहीं बता सकता, उनके पाँच साल पहले की एज से मैं कुछ नहीं बता सकता। अगर मुझे डेफिनेटली कुछ बताना है तो मुझे इन दोनों का स्टेटमेंट का यूज करना पड़ेगा। क्लियर? चलिए जरा <coughs> चलिए भाई, six lectures A B C D E and F, each of one hour duration are scheduled between eight A M and two P M. मतलब किसी भाई स्कूल की बात हो रही है, याद आए कुछ, है ना, आठ बजे से दो बजे तक भाई स्कूल की बात हो रही है। Consider the question and two statements given below.
क्वेश्चन है which lecture is in the third position period. मतलब आपको ये बताना है जो थर्ड मेरा पीरियड है, छह लेक्चर, छह देखो नौ दस ग्यारह बारह नहीं, एक घंटे का हुआ, एक घंटे का एक अप्रोक्सीमेटली जो मेरे को दिया हुआ है। छह मानता हूँ कि छह लेक्चर्स हैं और छह मेरे पास आ रहा है, तो मैंने मान के चला भी एक घंटे का एक है। वो कह रहा है भाई तीसरा जो लेक्चर है, पहला दूसरा तीसरा, यानी आठ से नौ से दस, दस से ग्यारह, वो कौन सा सब्जेक्ट का होगा। पहला क्या कह रहा है, lecture F is preceded by A and followed by S. ठीक है जी, चलो ये बता दिया मुझे ए एफ और सी का रिलेशन। ठीक है जी, no lecture is, there is no lecture after B. अब देखो इसका मतलब लास्ट जो लेक्चर है ना, लास्ट लेक्चर है वो बी है, मतलब मुझे पहले पाँच लेक्चर के बारे में कोई डेफिनेट नहीं है। ये मुझे पता है ए एफ सी और इकट्ठे हैं, किसी में आगे पीछे हैं, ठीक है, ये इकट्ठे हैं, बट इनको छोड़ के मुझे किसी लेक्चर के बारे में बता रखा, तो क्या हो गया, both statement one and statement two are not sufficient हो सकता क्वेश्चन, because मुझे स्टेटमेंटों के बारे में अच्छे से नहीं बता रखा, मुझे बाकी के बारे में कुछ पता ही नहीं। चलो इनका मैं कुछ भी कर लूँ, ए आ गया, एफ आ गया, सी आ गया, बी आ गया, बट डी और ई का तो मुझे नहीं पता ये कहाँ पे कहाँ पे नहीं है। क्लियर, अगर इनके बारे में कुछ होता तब मैं बता पाता। चलिए भाई, A B C represent distinct non-zero digits. Suppose x is suppose x is the sum of all possible three digit numbers formed by A B C without repetition. Consider the following statements. The four digit least value of x is 1332. The three digit greatest value of x is triple eight. Which of the following statement is are correct? <coughs> काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। अब इस क्वेश्चन को स्टार्ट कैसे करना है, इस क्वेश्चन को स्टार्ट कैसे करना है ये बताइए पहले मुझे, करना तो दूर की बात है। How will you start this question? <coughs> भाई कैसे स्टार्ट करेंगे इस क्वेश्चन को? देखो क्वेश्चन स्टार्ट कैसे करना है, वो कह रहे हैं ABC represent distinct non zero digits, suppose x is the sum of all possible three digit number. देखो मेरे पास क्या हो सकता है, देखो ए, सबसे पहले समझो, समझो क्वेश्चन क्या है, क्या रहा आपको। A plus B plus C है ना, ए बी सी नंबर है, मतलब वो कह रहा है पहले A plus B plus C करो, A plus B plus C करो, फिर क्या कर सकते हो आप, ए सी बी कर सकते हो, मतलब A plus C plus B, जितनी पॉसिबिलिटी बन सकती है, बताऊँगा पॉसिबिलिटी कैसे बनेगी। उसके बाद क्या आएगा, बी रखो, ए रखो, सी रखो, फिर बी सी ए, यानी B plus A plus C, है ना। इसको छोड़ दो, ये तो मुझसे पूछ ही नहीं रखा, ये तो मुझसे पूछ ही नहीं रखा, है ना। इसका तो नंबर तो मुझे ऐड नहीं करने हैं, बट मुझे दे क्या रखा, मुझे फाइनली ये बता रखा। उसके बाद क्या हो सकता है भाई, सी ए बी सी बी, इसका मतलब इन सबको ऐड करने पे कितना आ रहा है, <coughs> वन थ्री थ्री टू आ रहा है, आना भी चाहिए।
अब how will you formulate this question भाई, इस क्वेश्चन को आप कैसे करना पसंद करोगे? देखो दो तीन तरीके हैं। ए बी सी की स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या हो सकती है? वन टू थ्री। सपोज करो ये वन टू थ्री था, सपोज करो भाई ये वन टू थ्री था, ये कितना आएगा? वन थ्री टू, फिर कितना आएगा? और अगर two one three, two three one, three one two, three two one, जिस तरह इसको ऐड करके देखो जरा कितना आ रहा है, देखो तीन दो पाँच छः सात आठ नौ, दो ग्यारह एक बारह, दो कैरी एक, तीन दो पाँच एक छः एक सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, दो एक तीन तीन छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तीन एक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तो क्या है वन थ्री थ्री टू आ गया? यस। तो पहली वाली तो फिर the four digit least value of x, इसका मतलब एक्स आप कोई भी नंबर मानो वन थ्री थ्री टू आना चाहिए, वो मेरा आ गया। नेक्स्ट क्या कह रहा है वो, the three digit greatest value of x is eight eight eight. इसका मतलब क्या है? ये नहीं आ सकती भाई, ये नहीं आ सकती आपका, वो आपका क्या होएगा? Only one. क्लियर? क्या आ सकती है? कमेंट सेक्शन में करके देखिए, बताइएगा मुझे कितना। क्लियर? चलिए नेक्स्ट पे चलेंगे जरा। चलिए होपफुली ये क्वेश्चन क्लियर होगा। और ये था दो हज़ार बाईस का आपका पार्ट नंबर फाइव। आपको पता है मैं ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करवाने भरोसा रखता, बिकॉज कॉन्सेप्ट समझो, इस क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट था। आप डेफिनेटली जब कोई टेस्ट सीरीज लगाओगे ना, ये क्वेश्चन डेफिनेटली मिलेगा आपको, कंफर्म है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपके पेपर में आजकल, ऐसे क्वेश्चन वो भर भर के आ रहे हैं। दो हज़ार बेसिकली उन्नीस से स्टार्ट हुए हैं ऐसे क्वेश्चन आने। क्लियर? तो प्लीज़ लेक्चर को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। बढ़ते बेटा नेक्स्ट बात की तरफ। क्या है मेरे पास? देखिए नेक्स्ट है मेरे पास मेरा माइक्रो कोर्स। फुल कोर्स के नॉलेज तो मैंने शुरू में दी। माइक्रो कोर्स क्या होता है भाई मेरा? <coughs> What is micro course? Micro course वो टेक्निक है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, आप अपनी तैयारी को एक पुश दे सकते हो, आप तैयारी स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपको नहीं पता चल रहा ना भाई हाउ टू स्टार्ट, तो सिंपल माइक्रो कोर्स के थ्रू परसेंटेज करो, रेशो एंड प्रोपोर्शन करो, आगे का रास्ता ना खुद पता चलेगा आपको। क्लियर? क्योंकि कोई भी तैयारी शुरू करने से पहले पहले आपको चाहिए होता है, आपको इनिशियल पुशअप चाहिए होता है कि भाई आपको तैयारी शुरू करनी है तो कैसे करनी है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे। और आपको पूरा कोर्स, जिन्होंने तैयारी कर रखी है उनके लिए पूरा कोर्स नहीं खरीदा, आप सिर्फ वो खरीदो जो आपने एक्चुअली में करा नहीं। जैसे आपका नंबर सिस्टम हो गया, जैसे इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। तो सारी चीज़ों को समझने के लिए माइक्रो कोर्स एक बहुत अच्छा माध्यम है आपका बेटा। इसका लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आपको क्या क्या मिलने वाला है, फुल आप कोर्स का लिंक जो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से है। नंबर दो में मिलेगा माइक्रो कोर्स, फिर मिलेगा आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक। क्लियर? तो चलिए चलते हैं फिर इसकी तरफ। <coughs> चलिए सबसे पहले बेटा चूज एग्जाम करेंगे, हम जाएंगे सिविल सर्विसेज CSAT पे। क्लियर? तो धमाकेदार आपके बहुत कुछ है जिस हिसाब से मैं बता रहा हूँ। देखिए यहाँ बेटा सारे सब्सक्रिप्शन मिलेंगे आपको, सब्सक्रिप्शंस, यहाँ सारे वीडियो कोर्सेज मिलेंगे, यहाँ सारे टेस्ट कोर्सेज मिलेंगे और यहाँ पे मिलेगा हम जो चाहते हैं हमारा माइक्रो कोर्स। क्लियर? जैसे मैं सबसे पहले बात करूँ, यहाँ पे 10 डिजिट का अपना मोबाइल नंबर डालिए, कॉल मी या व्हाट्सएप कीजिए, उस हिसाब से टीम आपसे यानी मैं अपने आप जुड़ जाऊंगा। क्लियर? आपकी इंक्वायरी आ जाएगा कि आपने कुछ पूछा है। सबसे पहले मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करें बेटा, पूरा बंडल थ्री ट्रिपल फाइव का, बट अगर आप थ्री ट्रिपल फाइव ना पे करके सिर्फ और सिर्फ जैसे मेरे नंबर सिस्टम के लिए पे करना चाहें, यानी तीन सौ चौबीस रुपये में नंबर सिस्टम पूरे समय के लिए आपका, ठीक है, यानी twenty one point eight eight percent यानी अब मेरे पास बीस बाईस पच्चीस परसेंट ही आने लग गया है, ठीक है। और नो वेब नोट्स मिल रहे हैं इसमें, चार सौ इक्कीस क्वेश्चंस मिल रहे हैं और आपको दस धमाकेदार इसमें लेक्चर्स मिल रहे हैं। छह मिनट का ट्रायल भी यहाँ पे दिया गया, तो इस ट्रायल को भी आप देख के देख सकते हैं what quality we are providing in this lecture. Clear? तो ये बहुत यूनिक चीज है क्योंकि आपको सिर्फ ये क्वेश्चन करना नहीं सिखाएगा, आपको कॉन्सेप्ट के साथ क्वेश्चन करना सिखाएगा, आपको लड़ना सिखाएगा कि एग्जामिनर जैसे मर्जी आपके सामने क्वेश्चन डाले आप उसको अटेम्प्ट कर पाए अच्छे से। वरना दस लेक्चर क्यों, नंबर सिस्टम छह में पूरा हो सकते हैं। वाई दस लेक्चर, रीजन यही है बेटा। क्लियर? और ये चार सौ इक्कीस क्वेश्चन नहीं है, आपके प्रीवियस ईयर कंप्लीट है इसमें, प्लस आपके पास क्या है, प्लस आपके पास ये एक तरह से टेस्ट सीरीज की तरह काम करेगा नंबर सिस्टम की, कि कुछ आपको क्या मिलेंगे, इसे बीस से तीस क्वेश्चन का बंडल बनाइए, इसको आप टेस्ट के तौर पे दे सकते हैं। जैसे नेक्स्ट में बात करूँ, सिंप्लीफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक सौ चौदह रुपये का चार लेक्चर है, एक वेब नोट्स है और एक सौ सत्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। वेब नोट्स क्या है? वेब नोट्स में चैप्टर की थ्योरी पार्ट हो सकती है, कुछ बेटा फॉर्मूला हो सकता है, कुछ आपके पास ट्रिक्स हो सकती हैं जो आपको काम आएंगे चैप्टर को अच्छे से समझने में। हर चैप्टर के साथ छह मिनट का ट्रायल आपको दिया गया है। क्लियर? नेक्स्ट मैं जैसे बात करूं, मैं बात करता, मैं परसेंटेज की बात कर रहा था आपसे कि परसेंटेज बहुत इंपॉर्टेंट है, रेशियो प्रोपोर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको हाथ जोड़ के प्रार्थना है, प्लीज मत छोड़िएगा इन चैप्टर्स को। क्लियर? नेक्स्ट है permutation combination, time and distance, average, number series हो गया आपका, लाइन चार्ट, रेशियो प्रोपोर्शन, आपका टाइम एंड वर्क हो गया, मेंसुरेशन टू डी, आपका एजेस हो गया, L C M S F, data table. देखिए जैसे सब टॉपिक्स भी, जैसे डी आई पूरा एक टॉपिक है, but line data table, line chart, pie chart, mix graph, आप ये सारे क्या हैं, बार चार्ट, ये सारे सब टॉपिक्स हैं डी आई के, तो आप ये भी इंडिविजुअली कर सकते हैं। जैसे डेटा टेबल की बात करो, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ में एक वेब नोट्स और वन सेवेंटी नाइन आपके पास लेक्चर्स हैं, और sorry one seventy nine multiple choice question है और एक इसमें अच्छा सा लेक्चर आपको दिया गया है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट बेटा मैं बात करूंगा आपके पास logical reasoning and analytic ability की। क्लियर? जैसे टू सिक्स फोर सिक्स का पूरा बंडल है, अगर आप पजल टेस्ट करना चाहें तो बेटा देखिए कितने का, टू फोर्टी फाइव का, सेवनटीन लेक्चर, सत्रह लेक्चर, because puzzle test में अलग अलग टाइप के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स पे आपको देखना पड़ेगा। रैंकिंग एंड ऑर्डर पे भी आ सकता है, ये सिटिंग अरेंजमेंट पे भी आ सकता है, depending upon the language of the question, किसके ऊपर आपसे पूछा गया है। क्लियर? और सत्रह लेक्चर्स हैं, सात वेब नोट्स और दो सौ सत्तर। देखो सत्रह लेक्चर है बेटा, सिर्फ और सिर्फ टू फोर्टी फाइव का। तो कितनी मेहनत की हुई है, ये कोर्स ऐसे नहीं बन गया, बहुत मेहनत है इसके पीछे, बड़े सारे लॉजिकल थिंग्स हैं। नेक्स्ट है रैंकिंग एंड ऑर्डर हो गया आपके पास, नेक्स्ट है स्टेटमेंट कंक्लूजन, नेक्स्ट है डायरेक्शन सेंस हो गया, फिर सिलोजिज्म, क्यूब एंड डाइस, सारी चीज़ें आपके पास बिल्कुल सही तरीके से, बेसिक तरीके से टू द पॉइंट आपको समझाई गई हैं, ठीक है। नेक्स्ट बेटा मैं बात करूं आपके पास इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन। <coughs> देखिए इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन का पूरा बंडल ना आपके चार सौ बारह रुपये का, दो इसके अंदर टॉपिक्स हैं, यानी पहला है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और दूसरा है वर्ड बिल्डिंग। देखो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आपको पता आता ही आता है, सिक्स फोर्टीन का छह लेक्चर्स हैं, एक वेब नोट्स और, और मैं थाउजेंड के राउंड क्वेश्चंस दिए हुए हैं। बट मैं आपको एक पर्सनल, अगर as a teacher, as a mentor या बड़ा भाई कुछ भी मान लो, मैं आपको अगर राय दूं ना, इसके साथ आप वर्ड बिल्डिंग एंटोनिम सिनोनिम जरूर करो। रीजन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखो आपके जो रिसेंट टाइम्स में अच्छे अच्छे एग्जाम्स में क्वेश्चन आए ना, इनका उनका कंपाइलेशन है, मतलब उन क्वेश्चंस को इकट्ठा किया हुआ, तो डेफिनेटली क्वेश्चंस वर्ड्स रिपीट होते हैं, नए वर्ड्स कितने ही लिखेंगे तो words will repeat itself, clear. तो ये डेफिनेटली आपको यहाँ पे कॉम्प्रिहेंशन में काम देंगे, क्योंकि कॉम्प्रिहेंशन इतना भी आसान नहीं होता जितना आप उसको समझ के चले हो। कॉम्प्रिहेंशन में क्या होता है, कुछ ना कुछ आपको टिपिकल वर्ड दिए होंगे जिनको जाने बिना आप पूरे तरीके से उसकी लैंग्वेज को नहीं समझ पाते बच्चों। तो ये वर्ड्स कहीं ना कहीं आपको काम देंगे। और सिर्फ कितने का है, सिर्फ और सिर्फ 53 का। देखिए थ्योरेटिकल पार्ट्स भी दिए हो, दो वेब नोट्स भी आपके पास, क्लियर। तो प्लीज इसको अवेल कीजिए, माइक्रो कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है आपके सीसेट के एग्जाम के लिए जो अभी जल्दी ही आने वाला है, क्लियर। डेट तो आपको पता चलेगी क्योंकि कमेंट सेक्शन में बताइएगा मुझे। देखिए नेक्स्ट मेरे पास है ये जो आपको बैच मिलने वाला है, क्लियर। ये वो सितारे हैं जो सूर्य की तरह आसमान में चमचमा रहे हैं, चम चमचमा रहे हैं। जैसे मैं बात करूं बेटा मिस्टर स्पर्श की 51 रैंक 2023 में, अर्नब की बात की जाए छप्पन रैंक, जतिन की बात करूं 91, दिव्या की बात करूं 105, स्टिक की बात करूं, सिस्टी की बात करूं 138। ये तो कुछ चुनिंदा से नाम ली, बट 2200 प्लस हमारे पास ऐसे नाम है। जी हाँ बिल्कुल सही सुना, कानों को जरा दोबारा सुनवाइए, 2200 प्लस लास्ट 25 साल से why we are number one, because 2200 plus selection हमने दिए हैं। <coughs> और इनमें से एक भी बच्चा ऐसा नहीं है, एक भी टॉपर है, एक भी रैंक होल्डर ऐसा नहीं है जिसने सी सेट को सीरियसली ना लिया हो। इन्होंने सबसे पहले अपना सी सेट ही खत्म किया कि भैया जीएस के टाइम पे कोई मुझे डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए जब मुझे जीएस पढ़ूं। तो सही समय है, करिए इसको, प्लीज फोकस कीजिए, प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब। सारे लिंक आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you.